हेलो प्यारे बच्चों, मैं सुधा स्वागत करती हूँ आप सबका आपके अपने चैनल Tayari Online में। आज की इस video में बच्चों हम सुनने वाले हैं कहानी जिसका नाम है स्मृति, जिसके लेखक हैं श्री राम शर्मा। यह कहानी ली गई है कक्षा नौवीं के हिंदी पाठ्यपुस्तक संचयन भाग एक से। बच्चों, कहानी का शीर्षक है स्मृति, जिसका अर्थ होता है याद। तो यहाँ जो हमारे लेखक हैं श्री राम शर्मा, उन्होंने अपनी यादों को इस कहानी के माध्यम से हमारे साथ साझा किया है। लेखक कहते हैं, यह बात है सन 1908 की, दिसंबर का आखिरी या जनवरी का प्रारंभ होगा। चिल्ला जारा पड़ रहा था। चिल्ला जारा कहने का अर्थ है बच्चों, बहुत अधिक ठंड पड़ रही थी। दो चार दिन पूर्व कुछ बूंदाबांदी भी हो गई थी, इसीलिए शीत की भयंकरता और भी बढ़ गई। हम सब जानते हैं बच्चों कि दिसंबर और जनवरी के मौसम में काफ़ी ठंड पड़ती है। तो लेखक बता रहे हैं कि उस समय बहुत ठंड थी और दो चार दिन पहले बारिश भी हो गई थी, जिससे ठंड बढ़ गई थी। सायकाल के साढ़े तीन या चार बजे होंगे। कई साथियों के साथ मैं झरबेरी के बेर तोड़ तोड़ कर खा रहा था कि गांव के पास से एक आदमी ने जोर से पुकारा कि तुम्हारे भाई बुला रहे हैं, शीघ्र ही घर लौट जाओ। मैं घर को चलने लगा। साथ में छोटा भाई भी था। भाई साहब की मार का डर था, इसीलिए सहमा हुआ चला जाता था। समझ में नहीं आता था कि कौन सा कसूर बन पड़ा। डरते डरते घर में घुसा। अब देखिए, लेखक जब घर वापस आ रहे थे तो उनके मन में बहुत सारे उनके मन में बहुत सारी शंकाएं थीं कि पता नहीं मैंने कौन सी गलती कर दी है कि भाई साहब मुझे बुला रहे हैं, अब तो मुझे बहुत पिटाई लगेगी। अब देखिए, घर में घुसते ही उन्होंने क्या देखा। पहले तो उन्हें आशंका थी कि बेर खाने के अपराध में उन्हें पिटाई लगेगी, पर जब वो आंगन में आए तो उन्होंने देखा कि भाई साहब पत्र लिख रहे हैं। अब उनके मन से पिटने का भय जो है वह दूर हो गया। हमें देखकर भाई साहब ने कहा, इन पत्रों को ले जाकर मक्खनपुर डाक खाने में डाल आओ, तेजी से जाना, जिससे शाम की डाक में चिट्ठियां निकल जाए, ये बड़ी ज़रूरी है।
जाड़े के दिन थे ही, तिस पर हवा के प्रकोप से कपकपी लग रही थी। तो बच्चों उन्हें क्या करना था? पत्र को डाक खाने में डालना था। लेखक कहते हैं कि जाड़े का दिन था और हवा भी तेज चल रही थी, जिस वजह से पूरा बदन कांप रहा था। हवा मज्जा तक ठिठुरा रही थी। मज्जा कहने का अर्थ होता है बच्चों, हड्डियों के भीतर जो मुलायम पदार्थ होता है वहाँ तक ठंड पहुँच गई थी। तो उन्होंने क्या किया? अपने कानों को धोती से बांध लिया। साथ ही माँ ने भुजाने के लिए थोड़े चने एक धोती में बांध दिए। हम दोनों भाई अपना अपना डंडा लेकर घर से निकल पड़े। उस समय उस बबूल के डंडे से जितना मोह था उतना इस उम्र में राइफल से नहीं। मेरा डंडा अनेक सांपों के लिए नारायण वाहन हो चुका था। तो लेखक क्या बता रहे हैं कि वो दोनों भाई चिट्ठी डालने के लिए निकल पड़े और उनके हाथ में एक डंडा था जो उनके लिए बहुत मायने रखता था। और कहते हैं कि वह डंडा जो था वह सांपों के लिए क्या था? नारायण वाहन। नारायण का वाहन कौन है? गरुड़, जो सांपों को खा जाया करता है। तो उस डंडे से लेखक ने अनेक सांपों को मारा था। आगे लेखक कहते हैं, मक्खनपुर के स्कूल और गांव के बीच पड़ने वाले आम के पेड़ों से प्रतिवर्ष उससे आम झुड़े जाते थे। आम झुड़े जाना कहने का अर्थ यहाँ पर है बच्चों, उस डंडे से लेखक बहुत सारे आम को तोड़ा करते थे। इस कारण वह मूक डंडा सजीव सा प्रतीत होता। मूक डंडा कहने का अर्थ है वह निर्जीव सा डंडा उन्हें कैसा लगता? सजीव यानी जीवित। प्रसन्न वदन हम दोनों मक्खनपुर की ओर तेजी से बढ़ने लगे। चिट्ठियों को मैंने टोपी में रख लिया क्योंकि कुर्ते में जेबें ना थीं। हम दोनों उछलते कूदते एक ही सांस में गांव से चार फरलांग दूर उस कुएं के पास आ गए जिसमें एक अति भयंकर काला सांप पड़ा हुआ था। कुआं कच्चा था और चौबीस हाथ गहरा था। उसमें पानी ना था। उसमें न जाने सांप कैसे गिर गया था। कारण कुछ भी हो, हमारा उसके कुएं में होने का ज्ञान केवल दो महीने का था। बच्चे नटखट होते ही हैं। मक्खनपुर पढ़ने जाने वाली हमारी टोली पूरी बानर टोली थी। एक दिन हम लोग स्कूल से लौट रहे थे कि हमको कुएं में उझकने की सूझी।
अब उझकना मतलब क्या होता है बच्चों? उझकना यानी कुएं में झांकना। तो लेखक बताते हैं कि हमारी जो टोली थी, हम सब बच्चे जो स्कूल जाया करते थे एक साथ, जब हम स्कूल जाते हैं तो उसे टोली के रूप में कहा जाता है। तो जब सभी बच्चे एक साथ स्कूल जाते थे तो लेखक उसी घटना को याद करते हुए कहते हैं कि जब हम सब एक साथ टोली में स्कूल जाते तो कैसे दिखते, बिल्कुल एक बानर टोली की तरह, यानी सभी बंदरों की तरह उछलते कूदते छीनते झपटते चलते रहते। तो अब कुएं में उझकने की जो बात कह रहे हैं यहाँ पर, तो कुएं में सबसे पहले कौन उझका? लेखक। लेखक कहते हैं सबसे पहले उझकने वाला मैं ही था। कुएं में झांक कर एक ढेला फेंका कि उसकी आवाज़ कैसी होती है। अब भाई बच्चों में तो जिज्ञासा होती ही है, आप सभी बच्चे ऐसा करते हैं। उसके सुनने के बाद अपनी बोली की प्रतिध्वनि सुनने की इच्छा थी। जब हम कुएं में कुछ भी फेंकते हैं तो उसकी आवाज़ जो है वो वापस आती है, और जब हम कुछ बोलते हैं तो पुनः उसकी आवाज़ वापस आती है। तो ऐसा करने की इच्छा जो है वह सभी को होने लगी। पर कुएं में ज्यों ही ढेला गया त्यों ही एक फुफकार सुनाई पड़ी। कुएं के किनारे खड़े हुए हम सब बालक पहले तो उस फुफकार से ऐसे चकित हो गए जैसे किलोले करता हुआ मृग समूह अति समीप के कुत्ते की भौंक से चकित हो जाता है। अब जैसे ही बच्चों ने सांप के फुफकार की आवाज़ सुनी, वैसे ही सभी बच्चे जो हैं वह चौंक गए। उसके उपरांत सभी ने उछल उछल कर एक एक ढेला फेंका और कुएं से आने वाली क्रोधपूर्ण फुफकार पर कह कहे लगाए। जैसा कुएं के अंदर से आवाज़ आ रही थी वैसी ही आवाज़ वो भी कर रहे थे। गांव से मक्खनपुर जाते और मक्खनपुर से लौटते समय प्रायः प्रतिदिन ही कुएं में ढेले डाले जाते। अब यह कार्यक्रम जो था बच्चों का वह प्रतिदिन का हो गया। स्कूल से जाते वक्त भी वो ऐसा करते और आते वक्त भी करते। मैं तो आगे भागकर आ जाता था और टोपी को एक हाथ में पकड़कर दूसरे हाथ से ढेला फेंकता था। अब यह काम लेखक भी रोज़ाना करते, यह उनकी रोज़ाना की आदत हो गई थी। सांप से फुसकार करवा लेना मैं उस समय बड़ा काम समझता था।
इसीलिए जैसे ही हम दोनों उस कुएं की ओर से निकले, कुएं में ढेला फेंक कर फुसकार सुनने की प्रवृत्ति जागृत हो गई। अब देखिए, ये तो उनके प्रत्येक दिन की आदत थी। तो लेखक और उनके भाई जब चिट्ठी लेकर के मक्खनपुर जा रहे थे और रास्ते में वो कुआं आया तो उन्होंने क्या किया, उस कुएं में ढेला फेंका। अब देखिए, आदत थी प्रत्येक दिन की ऐसा करने की, तो उस दिन उनको ध्यान ही नहीं रहा कि उनके टोपी में चिट्ठियाँ रखी हैं। ढेला उठाया और गिरा दिया, पर मुझ पर तो बिजली सी गिर पड़ी। अब बिजली कैसे गिर पड़ी वो देखिए। सांप ने फुसकार मारी या नहीं, ढेला उसे लगा या नहीं, यह बात अब तक स्मरण नहीं। टोपी के हाथ में लेते ही तीनों चिट्ठियां चक्कर काटती हुई कुएं में गिर रही थी। अकस्मात जैसे घास चरते हुए हिरण की आत्मा गोली से हत होने पर निकल जाती है और वह तड़पता रह जाता है, उसी भांति वे चिट्ठियां क्या टोपी से निकल गईं, मेरी तो जान निकल गई। अब चिट्ठियां जो हैं वह पोस्ट ऑफिस में डालना ज़रूरी था, लेकिन वह चिट्ठियां कहाँ गिर गई बच्चों? वह कुएं में गिर गई। कैसे गिर गई? तो प्रतिदिन की जो आदत थी लेखक की, टोपी उतार कर पत्थर उठा करके सांप को मारने की, तो उस आदत की वजह से वह आज भी ऐसा करने लगे। उन्हें याद ही नहीं था कि उनकी टोपी में चिट्ठी रखी है। और वह तीनों चिट्ठियां कहाँ गिर गई? कुएं में। उनके गिरते ही मैंने उनको पकड़ने के लिए एक झपट्टा भी मारा, ठीक वैसे जैसे घायल शेर शिकारी को पेड़ पर चढ़ते देख उस पर हमला करता है। तो यहाँ पर उन्होंने उदाहरण भी दिया है, किसका? घायल शेर का। अब लेखक किसकी तरह है? एक घायल शेर की तरह। पर वे तो पहुँच से बाहर हो चुकी थी। उनको पकड़ने की घबराहट में मैं स्वयं झटके के कारण कुएं में गिर गया होता। तो बच्चों, चिट्ठियाँ कहाँ गिर गई? कुएं में गिर गई। अब लेखक कैसे निकालेंगे उस चिट्ठी को, चलिए आगे देखते हैं। कुएं की पाट पर बैठे हम रो रहे थे। छोटा भाई डांढे मार मार कर और मैं चुपचाप आंखें डबडबा कर। अब देखिए, चिट्ठियाँ तो गिर गई, तो छोटा भाई जो है वह चिल्ला चिल्ला कर रो रहा था और लेखक की आंखें जो हैं वह भर आई थी।
पतीले से उफान आने से ढकना ऊपर उठ जाता है और पानी बाहर टपक जाता है। अब देखिए क्या कह रहे हैं कि भाई अब तो बहुत ज़्यादा समस्या उत्पन्न हो गई थी। चिट्ठी पोस्ट ऑफिस में डालना ज़रूरी था और चिट्ठी गिरा भी कहाँ, तो कुएं में जहाँ सांप रहता था। चिट्ठी न डालते तो लेखक के बड़े भाई उन्हें बहुत पीटते, और चिट्ठी निकाले भी कैसे, यह भी एक समस्या है क्योंकि कुआं काफ़ी गहरा है और उसमें सांप है। आगे लेखक कहते हैं, निराशा, पिटने के भय और उद्वेग से रोने का उफान आता था कि भैया आप तो घर जाएंगे तो बहुत पिटाई लगेगी। पलकों के ढकने भीतरी भावों को रोकने का प्रयत्न करते थे, पर कपोलों पर आंसू ढुलक ही आते थे। माँ की गोद की याद आती थी। जी चाहता था कि माँ आकर छाती से लगा ले और लार प्यार करके कह दे कि कोई बात नहीं, चिट्ठियाँ फिर लिख ली जाएंगी। तबीयत करती थी कि कुएं में बहुत सी मिट्टी डाल दी जाए और घर जाकर कह दिया जाए कि चिट्ठी डाल आए हैं। पर उस समय मैं झूठ बोलना जानता ही ना था। घर लौटकर सच बोलने पर रुई की तरह धुनाई होती। मार के ख्याल से शरीर ही नहीं मन भी कांप जाता था। सच बोलकर पिटने की भावी भय और झूठ बोलकर चिट्ठियों के न पहुंचने की जिम्मेदारी के बोझ से दवा में बैठा सिसक रहा था। इसी सोच विचार में पंद्रह मिनट होने को आए। देर हो रही थी और उधर दिन का बुढ़ापा बढ़ता जा रहा था। कहीं भाग जाने को तबीयत करती थी, पर पिटने का भय और जिम्मेदारी की दुधारी तलवार कलेजे पर फिर रही थी। तो लेखक क्या कहते हैं कि चिट्ठियां कहाँ गिर गई? कुएं में। घर पे जाएंगे, घर वालों को बताएंगे तो उन्हें बहुत पिटाई लगेगी। अगर झूठ बोला तो भी उन्हें बहुत पिटाई लगेगी। तो समस्याएं बहुत गंभीर थी और ऐसे सोच विचार में पंद्रह मिनट वैसे ही बीत गए। उन्हें समझ नहीं आ रहा था कि वह करें तो क्या करें। अब देखिए आगे लेखक कहते हैं, दृढ़ संकल्प से दुविधा की बेड़ियां कट जाती हैं। मेरी दुविधा भी दूर हो गई। कुएं में घुसकर चिट्ठियों को निकालने का निश्चय किया। कितना भयंकर निर्णय था, पर जो मरने को तैयार हो उसे क्या। मूर्खता अथवा बुद्धिमत्ता से किसी काम को करने के लिए कोई मौत का मार्ग ही स्वीकार कर ले, और वह भी जानबूझकर, तो फिर वह अकेला संसार से भिड़ने को तैयार हो जाता है। अब समस्या ऐसी गंभीर आ गई थी उनके पास कि उन्हें समझ नहीं आ रहा था बच्चों कि वह करें तो क्या करें।
घर जाएंगे तो पिटेंगे, और अगर चिट्ठी निकालने के लिए कुएं में कूदे तो सांप काट लेगा। तो कहते हैं ना कि कोई रास्ता नहीं था उनके पास, यानी आगे कुआं पीछे खाई, दोनों तरफ क्या थी, समस्याएं ही थी। तो लेखक ने सोचा चलो ऐसे भी पिटाई खाएंगे घर जाएंगे तो, और ऐसे भी मरना है, तो इससे अच्छा है कि कुएं में ही कूद करके चिट्ठियां निकाल ली जाए। देखिए, अब उन्होंने फल की चिंता छोड़ दी कि क्या होगा परिणाम। फल तो किसी दूसरी शक्ति पर निर्भर है। उस समय चिट्ठियां निकालने के लिए मैं विषधर से भिड़ने को तैयार हो गया। पासा फेंक दिया था। मौत का आलिंगन हो अथवा सांप से बचकर दूसरा जन्म, इसकी कोई चिंता ना थी। पर विश्वास यह था कि डंडे से सांप को पहले मार दूंगा, तब फिर चिट्ठियां उठा लूँगा, क्योंकि लेखक ने अपने डंडे से कई सांपों को मारा था। कहानी में आप लोगों ने सुना है कि लेखक क्या कहते हैं, उनका जो डंडा है वह विष्णु वाहन है, यानी गरुड़ है जो सांपों को मारता है। तो बस इसी दृढ़ विश्वास के बूते लेखक ने कुएं में घुसने की ठानी। छोटा भाई रोता था। अब छोटा भाई रोता था और उसके रोने का तात्पर्य था कि मेरी मौत मुझे नीचे बुला रही है। यद्यपि वह शब्दों से ना कहता था, वास्तव में मौत सजीव और नग्न रूप में कुएं में बैठी थी, पर उस नग्न मौत से मुठभेड़ के लिए मुझे भी नग्न होना पड़ा। अब भाई ठंड इतनी थी, लेकिन करते भी क्या, नीचे था सांप, उससे बचने के लिए उन्हें उससे मुठभेड़ करना भी ज़रूरी था। तो वह अब अपना धोती वोती उतारे और अपने डंडे को लेकर के कहाँ उतर गए, कुएं में। देखिए कैसे उतरे वह देख लीजिए। तो उन्होंने क्या किया, सबसे पहले तो छोटे भाई की धोती को उतारी, उसके बाद स्वयं की धोती को उतारी, दोनों धोतियों को बांधा और रस्सी की तरह बना लिया। फिर धीरे धीरे उस रस्सी के सहारे कुएं में उतरे और उन्होंने एक गांठ लगाकर छोटे भाई को दे दिया। छोटा भाई केवल आठ वर्ष का था, इसीलिए धोती को डेंग से कड़ी करके बांध दिया और तब उसे खूब मजबूती से पकड़ने के लिए कहा। मैं कुएं में धोती के सहारे घुसने लगा। छोटा भाई रोने लगा। मैंने उसे आश्वासन दिलाया कि मैं कुएं के नीचे पहुंचते ही सांप को मार दूंगा और मेरा विश्वास भी ऐसा ही था। कारण यह था कि इससे पहले मैंने अनेक सांप मारे। तो बच्चों, इस कहानी में तो आपको पता ही चल गया होगा कि लेखक ने बहुत सारे सांपों को मारा था, इसीलिए कुएं में घुसते समय मुझे सांप का तनिक भी भय न था।
उसको मारना मैं बाएं हाथ का खेल समझता था।
तो बच्चों, इस कहानी के पहले भाग में बस इतना ही। कहानी आपको कैसी लगी कमेंट करके बताना बिल्कुल ना भूलें। कहानी पसंद आई हो बच्चों तो हमारे वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इसी प्रकार के वीडियोस आपको मिलते रहें। मिलते हैं आपसे इसी कहानी के अगले भाग में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।